नमस्कार दोस्तों, Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। वीडियो की इस कड़ी के अंदर आज हम लेके आए हैं एमसीक्यू वीडियोस। थ्योरेटिकल वीडियो के साथ साथ में हम कई सारे एमसीक्यूज वीडियो पढ़ने वाले हैं। रिसेंटली जो दिल्ली एम्स का एग्जाम सितंबर में जिसके होने की संभावना है, उसके आधार पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज विद रैशनल हम सॉल्व करने वाले हैं और साथ में कुछ थ्योरेटिकल टॉपिक्स जो कि एग्जाम में इंपॉर्टेंट रहते हैं वो भी हम जो है क्लियर करने वाले हैं। तो ये एमसीक्यू जो है वो दिल्ली एम्स के पैटर्न के बेस के ऊपर है। कुछ एमसीक्यू आज हम विद रैशनल यहाँ सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन है which of the following is transmitted by rodents. Rodents के द्वारा कौन सा डिजीज जो है वो ट्रांसमिट होता है या कौन सा बैक्टीरिया या वायरस ट्रांसमिट होता है रोडेंट्स के द्वारा। फर्स्ट है नोवाक वायरस, सेकंड वन है hepatitis A virus, third one है इबोला वायरस, फोर्थ वन है पोलियो वायरस। रोडेंट्स के द्वारा ट्रांसमिट होने वाला virus Norwalk, hepatitis A, Ebola और पोलियो वायरस। ओके, नाउ अब हम देखते हैं यहाँ पे जो चार वायरस के नाम लिखे हुए हैं इसमें तीन virus, one is Norwalk, one is hepatitis A and one is polio. ये तीनों के तीनों वायरस जो होते हैं ओरोफिकल रूट से ट्रांसमिट होते हैं। अनहाइजीनिक जो है या डर्टी वाटर या फूड के द्वारा ये ट्रांसमिट होते हैं। स्टूल और वोमिट के थ्रू कंटामिन कंटामिनेटेड हुए वाटर या जो फूड है उसके द्वारा एक कंटामिनेटेड पर्सन से दूसरे में ये जाते हैं। तो इनका संबंध रोडेंट से नहीं होता है। तो एक ही वायरस बचा पीछे, इबोला वायरस, और इबोला वायरस जो होता है वो रोडेंट्स के थ्रू ट्रांसमिट देखने को मिला है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा C, that is Ebola. Next है during the implementation phase, during the implementation phase of nursing process a nurse need to be competent in which of the following skill. जब इम्प्लीमेंटेशन फेज में होती है तो कौन सी स्किल जो है उसको जो है नर्स को कौन सी स्किल जो है आनी चाहिए। फर्स्ट है cognitive skill that is related to the thinking. Second one interpersonal skill that is related to the communication with each other. Third one psychomotor skill that is related to the activity from mind, that is mental activity. तो thinking, mental activity and interpersonal skill, तीन तरह की स्किल दी हुई है। इंप्लीमेंट अगर कोई चीज करनी होती है आपको, अगर आप किसी भी चीज का इंप्लीमेंट प्लानिंग आप कर चुके हैं और उसको इंप्लीमेंट करना है तो इंप्लीमेंट आपको सोच समझ कर और मूवमेंट के द्वारा आपस में कम्युनिकेशन रख के फिर करना होता है, नहीं तो इंप्लीमेंट आप प्रॉपरली नहीं कर पाएंगे। तो ये जो तीनों स्किल दी हुई है, ये तीनों स्किल जो है वहाँ पे इंपॉर्टेंट रहती है। तो ऑल ऑफ the above यहाँ पे करेक्ट आंसर जाएगा। कॉग्निटिव, इंटरपर्सनल और साइकोमोटर, तीनों की तीनों स्किल जो है वो चाहिए होती है इंप्लीमेंटेशन फेज के अंदर नर्सिंग प्रोसेस के।
नेक्स्ट वन है which is the most important drug in the treatment of organophosphate poisoning. Very very important topic, OPS, organophosphate poisoning. सबसे इंपॉर्टेंट ड्रग कौन सी रहती है ट्रीटमेंट के समय? इसका मतलब ओपीएस जो है उसकी पॉइजनिंग जब होती है तो कौन सी ड्रग यूज करते हैं as a antidote? N acetyl cysteine, atropine sulphate, diazepam और adrenaline. Which drug is used? हाँ बिल्कुल, कई लोग बिल्कुल सही है, एट्रोपिन सल्फेट कई लोगों ने जवाब बोला है और ये जवाब सही है बिल्कुल। एट्रोपिन सल्फेट जो है वो ड्रग यूज की जाती है as a antidote in organophosphate poisoning. Now organophosphate poisoning में होता क्या है, तो ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग जो होती है उसके अंदर, अ, जो एसिटाइल कोलिन, अ, अ, सॉरी कोलिनेस्ट्रेज जो होता है वो बाइंड कर देता है ये टॉक्सिन्स, तो एसिटाइल कोलिन का रिलीज ज्यादा होता है। एसिटाइल कोलिन का रिलीज जब ज्यादा होता है तो बॉडी की जीआई सिस्टम जो है वो स्पीड अप हो जाता है और बाकी सारे सिस्टम स्लो हो जाती है, नर्वस सिस्टम हम पढ़ते हैं। तो पेशेंट जो होता है जिसको ऑर्गेनोफॉस्फेट पॉइजनिंग होती है उसमें सलाइवेशन बहुत ज्यादा होता है, सलाइवा जो है उसका सिक्रेशन ज्यादा होता है, टीयरिंग बहुत ज्यादा होती है, है ना, आँसू बहुत ज्यादा आते हैं उसको, टीयरिंग बहुत ज्यादा होती है, डायरिया उसमें देखने को मिलता है, वॉमिटिंग देखने को मिलती है। इसके अलावा प्यूपिल जो है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाता है, इसको मायोसिस कहते हैं, तो मायोसिस देखने को मिलता है। डायफोरेसिस होता है, एक्सेसिव स्वेटिंग वहां पे देखने को मिलती है, स्वेटिंग वो देखने को मिलेगी। मसल के अंदर ट्रेमर्स होते हैं, ट्रेमर्स, मसल जो है उसमें कम कम भी आ जाती है, ट्रेमर्स होते हैं और कंफ्यूजन वाली कंडीशन के अंदर देखने को मिलता है इंडिविजुअल। तो ये सारे के सारे ओपीएस के पॉइजनिंग के सिम्टम है, excessive salivation, tear, diarrhoea, vomiting, miosis, sweating, tremors, confusion. इन सबको प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए हमको सिम्पैथोमिमेटिक ड्रग देनी पड़ेगी। एट्रोपिन सल्फेट वो कैटेगरी की ड्रग है जो इन सब सिम्टम को रिवर्ट करती है। एन एसिटाइल सिस्टीन जो होता है वो एंटीडोट होता है पैरासीटामोल पॉइजनिंग का, तो पीसीएम और आइबुप्रोफेन पॉइजनिंग के अंदर एन एसिटाइल सिस्टीन काम में लेते हैं। डाइजेपाम जो है वो एक, अ, एंजियोलाइटिक और एंटी कन्वल्जेंट ड्रग है, स्टेटस एपिलेप्सी की ड्रग ऑफ चॉइस होती है और इसकी अगर टॉक्सिसिटी हो जाए तो फ्लूमजेनिल, फ्लूमजेनिल ये एंटीडोट के रूप में काम में लेते हैं, है ना, तो ये एक अलग ड्रग है। और एड्रीनलिन ड्रग, अ, यूज की जाती है for the treatment of anaphylactic shock, anaphylactic shock, adrenaline या एपिनेफ्रिन एनाफाइलेटिक शॉक की कंडीशन में काम में लिया जाता है। तो यहाँ पे आंसर बी रहेगा, एट्रोपिन सल्फेट। नेक्स्ट है the overall plan और blueprint for answering the research question is called. Research question का आंसर देने के लिए जो ओवरऑल प्लान बनाया जाता है उसको क्या बोला जाता है? फर्स्ट है एनालिसिस, सेकंड वन है हाइपोथेसिस, थर्ड वन रिसर्च डिजाइन और फोर्थ वन सैम्पलिंग।
ये चारों टर्मिनोलॉजी रिसर्च किया, अगर आप टर्मिनोलॉजी का पता है तो आप जवाब दे पाएँगे। एनालिसिस क्या होता है? Analysis is a process of organising and synthesising data so to answer research question and test hypothesis. तो एनालिसिस जो है वो एक तरह का एक प्रोसेस है जिसमें हम ऑर्गेनाइज करते हैं या सिंथेसाइज करते हैं किसको, डाटा को, ताकि हम रिसर्च के क्वेश्चन का क्या दे सके, आंसर दे सके और हाइपोथेसिस बना सके। तो ऐसा यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, यहाँ तो ओवरऑल प्लान और blueprint for answering the research question, research के क्वेश्चन का आंसर देने के लिए ब्लूप्रिंट को क्या कहते हैं, तो ये तो डाटा को ऑर्गेनाइज करना कहलाता है एनालिसिस। हाइपोथेसिस जो होता है वो स्टेटमेंट है, डिक्लेरेशन है कि एक्सपेक्ट आउटकम क्या रहेगा रिसर्च स्टडी का, वो हाइपोथेसिस है। रिसर्च डिजाइन जो होता है वो ब्लूप्रिंट होता है, उस प्लान का ब्लूप्रिंट रिसर्च डिजाइन है। एनालिसिस जो है वो एक प्रोसेस है और उस प्लान का जो ब्लूप्रिंट है, जो नक्शा है, वो रिसर्च डिजाइन कहलाता है, डिजाइन इन नक्शा। और सैंपल जो होता है वो एक सबसेट फ्रेमवर्क होता है जहाँ पे सेलेक्टेड बेस के आधार पे हम रैंडमाइज स्टडी करते हैं और प्रोबेबिलिटी देखते हैं कि भाई क्या रिजल्ट आ सकते हैं, ये सैंपलिंग कहलाती है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा C, research design, C is the correct one. Next है leprosy is also called as, leprosy को और किस नाम से जाना जाता है? वन is scabies, scabies को लेप्रसी और स्केबीज का कोई संबंध नहीं है, इसके बीच एक अलग डिजीज है। लेप्रसी जो है वो बैक्टीरियल डिजीज है, इसके बीच जो है वो प्रोटोजोअल डिजीज है, है ना। सार्कोप्टीज इसके भी इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है। लेप्रसी का माइकोबैक्टीरियम लेप्री है। हैंसन्स नाम के भाई साहब ने सबसे पहले इस बीमारी को बताया, इसलिए इसको हैंसन्स डिजीज के नाम से जाना जाता है। और सोराइसिस जो होता है वो स्किन की एक डिजीज है जो है ऑटो इम्यून प्रोसेस से होती है। और डेराइट्स डिजीज भी एक जेनेटिक म्यूटेशन होता है, स्किन की डिजीज है जिसमें स्किन के ऊपर वार्ट लाइक ब्लेमिशेज बनते हैं बॉडी के ऊपर येलो कलर के, और हार्ड होते हैं, टच करने पे वो हार्ड दिखते हैं और उनकी जो है स्ट्रॉन्ग एमिट ऑर्डर वहाँ देखने को मिलती है, बुरी बदबू के साथ में होते हैं, फिर डेराइट्स डिजीज कहलाती है। तो लेप्रसी का दूसरा नाम हैंसन्स डिजीज है। इसके भी सोराइसिस और डेराइट्स डिजीज जो है वो लेप्रसी को नहीं कहते हैं। Mycobacterium leprae is the causative organism of leprosy. Dapsone is the drug of choice. Dapsone is the drug of choice for leprosy. इसके अलावा रिफाम्पिसिन भी काम में लिया जाता है और ऑफ्लॉक्सासिन भी काम में लेते हैं। नेक्स्ट है which period of age is considered as a pre operative stage in Piaget theory. तो चार तरह की थ्योरी हम पीडियाट्रिक में पढ़ते हैं, psychosexual, psychosocial, cognitive behaviour theory और moral theory. Cognitive behaviour theory Jean Piaget ने दी थी और पाइजे की थ्योरी के अनुसार प्री ऑपरेटिव स्टेज जो है वो कौन से एज ग्रुप के अंदर होता है, ये यहाँ पे बोला गया है। Seven to eleven, two to seven, eleven above birth to two.
पाइजे की थ्योरी में बर्थ से दो साल की जो उम्र है उस उस पीरियड को सेंसोरी मोटर स्टेज बोला। कौन सी बोला? सेंसोरी मोटर। तो यहाँ पे सेंसोरी मोटर तो पूछा नहीं गया है, तो ये जवाब तो नहीं रहेगा। ग्यारह साल से ऊपर वाले स्टेज को फॉर्मल ऑपरेशन थॉट बोला, formal formal operational thought, operational thought. तो फॉर्मल ऑपरेशनल थॉट जो है वो भी यहाँ पे नहीं बोला गया है, यहाँ तो प्री ऑपरेटिव स्टेज के बारे में पूछा है। सात से ग्यारह साल की जो स्टेज होती है इसको कॉन्क्रीट, कॉन्क्रीट या ऑपरेशनल थॉट बोलते हैं, कॉन्क्रीट या नॉन फॉर्मल ऑपरेशनल थॉट। उससे पहले होते हैं प्री ऑपरेटिव। तो दो से सात साल की उम्र जो होती है वो प्री ऑपरेटिव या प्री कंसेप्चुअल, प्री कंसेप्चुअल भी कहते हैं इसको, प्री ऑपरेटिव भी कहते हैं, प्री कंसेप्चुअल भी कहते हैं। ये प्री कंसेप्चुअल या प्री ऑपरेटिव थॉट होते हैं जो दो से सात साल की उम्र के होते हैं। तो यहाँ पे आंसर रहेगा टू टू सेवन ईयर। सात से ग्यारह में कॉन्क्रीट होता है, ग्यारह से अबव में फॉर्मल ऑपरेशनल थॉट होता है और बर्थ से दो साल में सेंसोरी मोटर होता है। अच्छा, इन सब स्टेज में क्या क्या होता है, ये वास्तव में ये नाम है क्या, अजीबोगरीब नाम, तो ये बहुत सिंपल नाम है, इनको हम डिटेल से पढ़ेंगे पीडियाट्रिक लेक्चर के अंदर। अभी आपको ये याद रखना कि कौन सी स्टेज कौन सी एज के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट है the primary purpose of administration corticosteroid of the child with nephrotic syndrome के बच्चे में स्टेरॉइड हम देते हैं फॉर द ट्रीटमेंट. तो स्टेरॉइड का पर्पज क्या रहता है वहां पे? ऑप्शन है टू प्रिवेंट इन्फेक्शन, इन्फेक्शन को रोकने का काम नहीं, स्टेरॉइड जो जिसको मिलता है उसको इन्फेक्शन होने की संभावना रहती है, इन्फेक्शन को रोकने के लिए एंटी माइक्रोबियल एजेंट देते हैं, तो स्टेरॉइड का ये रोल नहीं है। To prevent pro, decrease protein urea, ये बिल्कुल सिंड्रोम के अंदर स्टेरॉइड का क्या रोल है, तो आपका हमेशा जवाब होना चाहिए प्रोटीन यूरिया को कम करने के लिए। टू रिड्यूस इन्फ्लामेशन, तो स्टेरॉइड एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग जरूर है, पर नेफ्रोटिक सिंड्रोम में नेफ्रोटिक सिंड्रोम इन्फ्लामेटरी बीमारी ही नहीं है, वहां कोई इन्फ्लामेशन होता ही नहीं है, तो ये किसको रिड्यूस करेगा। And to increase blood pressure, तो ये ब्लड प्रेशर बढ़ाने की दवाई नहीं होती है। तो ये तीनों ऑप्शन जो है वो गलत है, इन्फेक्शन नहीं रोकती है, इन्फ्लामेशन को रिड्यूस नहीं करती है और ब्लड प्रेशर को नहीं बढ़ाती है, ये प्रोटीन यूरिया को कम करती है। एग्जाम में जब भी आता है तो हम दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो है इन्फ्लामेशन, ज्यादातर लोग जो है वो इन्फ्लामेशन को कम करती है ये जवाब करके आ जाते हैं, पर याद रखिएगा नेफ्रोटिक सिंड्रोम ना तो इन्फ्लामेटरी बीमारी है ना स्टेरॉइड का वहां पे ये रोल है। स्टेरॉइड जो है वो प्रोटीन यूरिया को मिनिमाइज करता है। नेफ्रोटिक सिंड्रोम के तीन कार्डिनल सिम्टम है, जिसमें प्रोटीन यूरिया, एडिमा और हाइपरलिपिडीमिया पेशेंट जो होता है उसमें प्रोटीन यूरिया, हाइपोएल्बुमिनिमिया या हाइपोप्रोटीनीमिया बॉडी के अंदर, यूरिन में प्रोटीन का लॉस, बॉडी में एडिमा और कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ना, हाइपरलिपिडीमिया, ये देखने को मिलता है। तो बी यहाँ पे करेक्ट रहेगा।
नेक्स्ट है which mode of inheritance is found in cystic fibrosis. Cystic fibrosis एक बीमारी है जिसमें सीएफटीआर प्रोटीन जो है उसकी जन्म से डेफिशिएंसी होती है। तो ये कौन सा जेनेटिक इनहेरिटेज प्रॉब्लम रहता है? तो सिस्टिक फाइब्रोसिस एक्सोक्राइन ग्लैंड का डिसऑर्डर है, ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, सीएफटीआर प्रोटीन सेवंथ नंबर क्रोमोसोम की लॉन्ग आर्म पे एब्सेंट होती है। ये पूरी कहानी रहती है सिस्टिक फाइब्रोसिस की। तो एक्स लिंक नहीं, नहीं है ये, मल्टीफैक्टोरियल भी नहीं है, ऑटोसोमल रिसेसिव बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑटोसोमल डोमिनेंट नहीं होती है ये, ऑटोसोमल रिसेसिव होती है। तो सिस्टिक फाइब्रोसिस कौन सा इनहेरिटेज है? तो जवाब होता है ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर होता है एक्सोक्राइन ग्लैंड का। सीएफटीआर प्रोटीन की डेफिशिएंसी होती है, बॉडी के सारे थिन सिक्रेशन थिक हो जाते हैं, स्टेसिस होती है और निमोनिया और इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। स्वेट क्लोराइड टेस्ट इसका डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है। चेस्ट फिजियोथेरेपी और रेस्पिरेटरी मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस बीमारी के अंदर। नेक्स्ट है the type of autopsy that is done to determine the cause of death for medical legal purpose. Medical legal purpose में कॉज ऑफ डेथ का पता लगाने के लिए क्या किया जाता है? तो ऑटोप्सी जो की जाती है उसको हम आ, क्या कहते हैं? पहला है रिसर्च, ये रिसर्च नहीं है। फोरेंसिक जांच, ये बिल्कुल सही है, फोरेंसिक जांच कहते हैं उसको। डायग्नोसिस ये नहीं है और क्लिनिकल ये नहीं है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा फोरेंसिक, फोरेंसिक है ना, मेडिकल लीगल केस जो होते हैं वो फोरेंसिक डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं, तो forensic is the correct. Next one है normal human body temperature is maintain by, human body का टेम्परेचर कौन मेंटेन करता है नॉर्मली, है ना। ऑप्शन है फैट, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन। तो इनमें सबसे ज्यादा एनर्जी और हीट जो होती है वो फैट देता है और हीट ही टेम्परेचर को रेगुलेट करती है, तो यहाँ पे आंसर रहेगा फैट, है ना। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में फोर किलो कैलोरी, प्रोटीन में फोर, लेकिन फैट में नाइन किलो कैलोरी होता है। एनर्जी ही हीट को मेंटेन करेगी, तो फैट यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। When the BMI of an adult is below 18, uh, what the condition is termed as? 18 से कम जो होता है वो अंडरवेट होता है, 19 और 25 नॉर्मल होता है, 25 से ज्यादा 30 तक ओवरवेट होता है और 30 से ऊपर ओबीज कहलाता है, है ना। ये बेजल मेटाबॉलिक इंडेक्स होता है, वेट इन केजी और हाइट इन मीटर स्क्वायर, इससे अपन ज्ञात करते हैं। तो 18 अगर है और उससे भी कम है तो ये अंडरवेट है। तो ओवरवेट तब होता है जब 25 से 30 के बीच में होता है। प्री ओबीज भी यही एज होती है। अंडरवेट ये आंसर बिल्कुल सही है, 18 और 18 से कम जो है वो अंडरवेट के अंदर आएगा। और जो है ओबीज जो है वो 30 से अबव को कहते हैं, 30 से ऊपर है तो ओबीज होते हैं। Weight in KG, height in metre square, ये फॉर्मूला है बीएमआई का। Which cell are the take part in innate immunity by killing virus infected cell? Innate immunity, innate immunity हमेशा देती है डब्ल्यूबीसी। एक्वायर्ड इम्यूनिटी अलग होती है, इनेट इनेट जन्म से होती है, डब्ल्यूबीसी होती है और डब्ल्यूबीसी के अंदर किलर सेल जो होती है वो इम्यूनिटी देने का काम करती है। तो NK cell, T cell, macrophages, neutrophil, ये सारी डब्ल्यूबीसी है, लेकिन इसमें नेचुरल किलर सेल जो होती है वो इनेट इम्यूनिटी का काम करती है। बाकी जो है वो जरूरत पड़ने पे बनती है, बैक्टीरिया के जाने पे न्यूट्रोफिल्स के नंबर बढ़ते हैं, मैक्रोफेजेज एक्टिव होती है या टी सेल्स बैक्टीरिया वायरस की एंट्री होने पे। लेकिन जो इनेट इम्यूनिटी में भाग लेती है वो एनके सेल कहलाती है। तो इनको हम नेचुरल किलर सेल के नाम से जानते हैं। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। The fifth vital sign is, बिल्कुल सही है, बहुत ही बढ़िया, pain is the fifth vital sign. Pain को रेस्पिरेशन, टेम्परेचर, ब्लड प्रेशर और uh, जो है वहाँ पे टीपीआर बीपी जिसको हम बोलते हैं, पल्स, इन चार के अलावा पांचों वाइटल साइन जो है वो पेन को माना जाता है। Pain is the fifth vital sign. Mean arterial pressure, SaO2, ABG analysis, ये कोई भी नहीं है। पेन जो है वहाँ पे फिफ्थ वाइटल साइन माना जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आज हमने डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दें और किस तरह के एमसीक्यूज और आप चाहते हैं वो भी जरूर बताएं। लेकिन एक काम और जरूर करें, इस वीडियो को और इस चैनल को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाएं, ताकि अपनी छोटी सी कोशिश में बहुत सारे लोग जो है इसका फायदा उठा सके और कई घरों के दीपक जो है हम जला पाएं। तो एक बार करके देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। मिलते हैं दोबारा, धन्यवाद।